अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो आज की इस video में इंशाल्लाह हम लोग चैप्टर नंबर ट्वेंटी को क्विकली रिवाइज करेंगे, ठीक है, which is about the carboxylic acids and their functional derivatives. तो सबसे पहले हम लोग जो है वो Carboxylic acid acid की बात करते हैं। इसका जनरल फार्मूला यहाँ पे मेंशन है, ठीक है, आप लोग इसको देख सकते हो। जस्ट सिंपल आप लोग यहाँ पे अल्काइल ग्रुप को ऐड कर लो दोनों के साथ, क्योंकि यहाँ पे अल्काइल ग्रुप जो है वो मिसिंग है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि जनरली इसको हम लोग रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। तो इसमें हमारे पास एक कार्बोनाइल कार्बन होता है, ठीक है, जो कि डायरेक्टली जो है वो एक तरफ से अल्काइल ग्रुप के साथ अटैच होता है और दूसरी तरफ से जो है वो ओ एच ग्रुप के साथ अटैच होता है, ठीक है। ये हमारे पास जनरल रिप्रेजेंटेशन है Carboxylic एसिड्स की। अच्छा, Carboxylic एसिड्स को हम लोग फैटी एसिड्स भी कहते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं जी Carboxylic acid के functional derivatives, ठीक है। अब functional derivatives कैसे बनते हैं, देखो ये हमारे पास Carboxylic acid की जो है वो जनरल रिप्रेजेंटेशन है। अब इसमें हमारे पास ये जो ओ एच ग्रुप जो है ये चेंज होता जाएगा बाकी ग्रुप्स के साथ, तो हमारे पास डिफरेंट derivatives बनते जाएंगे, ठीक है। अब हम लोग उन derivatives पर बात करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास ही एसिड हैलाइड। अब एसिड हैलाइड में हमारे पास क्या होता है, मैं आपको यहाँ पे रिप्रेजेंट करके बताऊंगा सारे। उसी तरह से हमारे पास जो है वो एक Carboxylic acid होता है, ठीक है, यहाँ पे आर है, यहाँ पे ओ एच ग्रुप है। अब जब ये वाला ओ एच ग्रुप जो है ना रिप्लेस हो जाएगा एक्स के साथ, ठीक है, तो हमारे पास क्या बनेगा, एसिड हैलाइड बन जाएगा, ठीक है। अब अगर ये वाला ग्रुप जो है वो एन एच टू के साथ रिप्लेस होगा ना, तो हमारे पास क्या बन जाएगा, एन एच टू के साथ अगर हम लोग इसको रिप्लेस करें तो हमारे पास जो है वो ये एसिड अमाइड बन जाएगा, ठीक हो गया। और अगर हम लोग इसी ग्रुप को जो है वो ओ आर के साथ रिप्लेस कर लें तो हमारे पास जो है वो क्या बनेगा, ईस्टर बन जाएगा। ओ आर के साथ हमने इसे रिप्लेस कर लिया, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे एसिड एनहाइड्राइड है, लेकिन आप लोग इसे दो मिनट के लिए छोड़ दो। इसके बाद हमारे पास एसिड नाइट्राइल। अब एसिड नाइट्राइल में हमारे पास जो है वो ओ एच ग्रुप जो है वो एन के साथ रिप्लेस हो जाता है, ठीक है, तो एसिड नाइट्राइल बन जाता है, ठीक है। तो इस तरह से हमारे पास डिफरेंट functional derivatives बनते जाते हैं अल्काइल सॉरी Carboxylic acid के। अब इसके बाद हम लोग देख लेते हैं कि एसिड एनहाइड्राइड कैसे बनता है। तो एसिड एनहाइड्राइड में हमारे पास जो है वो दो अकाइल ग्रुप्स जो है वो अटैच होते हैं, ठीक है, एक ही कार्बन एटम के साथ, ठीक है। उसको हम लोग जनरली रिप्रेजेंट करके भी देखते हैं। देखो हमारे पास जो है वो ये कार्बोनाइल कार्बन है, ठीक है, दो कार्बोनाइल कार्बन आ गए, ठीक है। अब ये हमारे पास जो है वो डायरेक्टली एक ऑक्सीजन के साथ अटैच है, ठीक है। और इनको अगर हम लोग दो अराइल ग्रुप्स के साथ अटैच कर दें तो हमारे पास ये एसिड एनहाइड्राइड बन जाता है, ठीक है, ये एसिड एनहाइड्राइड है। अब नेक्स्ट है हमारे पास नॉमेनक्लेचर, ठीक है। नॉमेनक्लेचर एज यूजुअल आप लोगों ने खुद करना होता है, लेकिन एक चीज़ आपको पता हो कि ये जो नॉमेनक्लेचर में ये टेबल है तो इसे आप लोगों ने लाजमी कर लेना है, ठीक है। आपको पता हो कि हमारे पास ये जो फॉर्मिक एसिड है इसका सोर्स क्या है, ठीक है, ये आंट से निकला है, ठीक है। इस तरह से बाकी ये जो चीज़ें हैं इनके आप लोगों को सोर्सेज का लाजमी पता हो, यहाँ से एक कदम सी क्यू समटाइम आ जाता होता है, ठीक है। बाकी नॉमेनक्लेचर आप लोगों ने खुद पढ़ लेना है और खुद प्रैक्टिस करनी है इसके ऊपर।
अब नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं कि हम लोग Carboxylic एसिड्स को जो है वो प्रिपेयर कैसे करते हैं, ठीक है। हमारे पास फोर मेथड्स हैं, ठीक है, for the preparation of carboxylic acids. तो पहला हमारे पास मेथड है जी by the reaction of Grignard reagent with the carbon monoxide या फिर carbonation of the Grignard reagent. तो जब भी हम लोग जो है वो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को जो है वो रिएक्ट करवाते हैं कार्बो कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ या कार्बोकेशन के साथ, तो हमारे पास जो है वो Carboxylic एसिड बनते हैं। दूसरा हमारे पास by the hydrolysis of the derivatives of carboxylic acids. तो जब भी हम लोग Carboxylic एसिड्स के derivatives की हाइड्रोलिसिस करते हैं ना, तो आप लोग याद कर लो हमारे पास हमेशा Carboxylic एसिड ही बनेगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, मतलब कोई भी derivatives हो, एसिड एनहाइड्राइड हो, एसिड एमाइड हो, एसिड नाइट्राइल हो, उसकी आप लोग हाइड्रोलिसिस करोगे ना तो एट द एंड आप लोगों के पास एंड प्रोडक्ट कार Carboxylic एसिड ही बनेगा, ठीक है। अगर हम लोग ऑक्सीडेशन करते हैं प्राइमरी अल्कोहल की और एल्डिहाइड की, तब भी हमारे पास चाहे वो Carboxylic एसिड ही बनता है, ठीक है। इसमें जो जो कैटलिस्ट यूज़ होते हैं वो आपके पास यहाँ पर मेंशन है, तो आप ये आप लोग देख लो। अगर हम लोग जो है वो अल्काइल बेंजीन की भी ऑक्सीडेशन करें ना, तो हमारे पास जो है वो Carboxylic एसिड ही बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं about the structure of carboxylic acid. तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि हमारे पास ये जो कार्बोनाइल ग्रुप है ना, ये एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड होता है, ठीक है। अब आगे उसने जो है वो फॉर्मिक एसिड की जो है वो एग्जांपल ली है, ठीक है, और उसमें वो समझाना चाह रहा है कि फॉर्मिक एसिड में हमारे पास जो बॉन्ड लेंथ होती है ना कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन की, वो शॉर्टर होती है as compare to carbon oxygen bond. और हमारे पास जो बॉन्ड एंगल होता है ना, वो कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन का ग्रेटर होता है कार्बन सिंगल बॉन्ड ओ के साथ, ठीक है। तो ये आप लोगों ने दो पॉइंट जो है वो ध्यान में रख लेने हैं। नेक्स्ट हम लोग physical properties of carboxylic acids पर बात करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास प्रॉपर्टी क्या कहता है कि हमारे पास जो फर्स्ट टेन Carboxylic एसिड्स के ग्रुप होते हैं ना, ठीक है, वो कलरलेस लिक्विड्स होते हैं, ठीक है, और उनकी हमारे पास चाहे वो डिसग्रीसेबल जो है वो स्मेल होती है। और हमारे पास जो हायर मेंबर्स होते हैं Carboxylic एसिड के, वो कलरलेस एडोरलेस सॉलिड्स होते हैं, ठीक है, कलरलेस कलरलेस एडोरलेस और सॉलिड्स होते हैं, ठीक है। अब दूसरी चीज़ उसने बताई है कि हमारे पास जो एसिटिक एसिड होता है ना, उसमें फोर टू फाइव परसेंट जो है वो विनीगर होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास कहता है कि हमारे पास जो ब्यूटेरिक एसिड होता है ना, तो इसकी जो है वो मतलब ये जो ब्यूटेरिक एसिड होता है ये बटर में प्रेजेंट होता है, ठीक है, और जब बटर रेंसिड हो जाता है तो उसकी बहुत बैड किस्म की स्मेल होती है, ठीक है। वैसे ये एमसीक्यू में नहीं आता, लेकिन आपको पता हो कि एसिटिक एसिड में हमारे पास four to five percent of vinegar होता है। आपको ये भी पता हो कि first ten members carboxylic acid के जो है वो आ, क्या हैं, लिक्विड्स हैं, और बाकी मेंबर्स हमारे पास सॉलिड्स हैं। स्टेट ऑफ मैटर की बात करें तो हमारे पास अरोमेटिक एसिड जो है ना वो क्रिस्टलाइन सॉलिड्स हैं, for example benzoic acid. Solubility की बात करें तो हमारे पास जो फर्स्ट फोर मेंबर्स हैं ना Carboxylic एसिड के, ठीक है, वो वाटर में सोल्यूबल होते हैं हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से, ठीक है, और बाकी हमारे पास जो मेंबर्स हैं इसके तो वो इनसोल्यूबल होते हैं। Boiling point of carboxylic acids are higher than corresponding alcohols, ठीक है, तो बॉइलिंग पॉइंट इनका हायर होता है Carboxylic एसिड का, वो भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से होता है, ठीक है, हाई, ठीक है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से भी हो सकता है और लंदन डिस्पर्शन फोर्सेस की वजह से भी हो। जिनका कम होता है वो लंदन डिस्पर्शन फोर्सेस की वजह से होता है और जिनका हाई होता है वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से होता है। अच्छा, सबसे ज़्यादा हमारे पास बॉइलिंग पॉइंट Carboxylic एसिड्स का होता है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास अल्कोहल्स का होता है, अल्कोहल्स के बाद अमाइंस का होता है, अमाइंस के बाद कीटोन्स का होता है, कीटोन्स के बाद एल्डिहाइड्स का होता है, एल्डिहाइड्स के बाद अल्काइल हैलाइड्स का होता है, अल्काइल हैलाइड्स के बाद अल्काइंस का, फिर एल्कीन्स का, फिर अल्केन्स का सबसे लीस्ट होता है, ठीक है, बॉइलिंग पॉइंट। और freezing point of anhydrous acetic acid जो है वो सेवनटीन डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ठीक है, ठीक है। और इस टेम्परेचर पर हमारे पास जो है वो ये सॉलिड फॉर्म में होता है और इसको हम लोग जो है वो ग्लेशियल एसिटिक एसिड भी कहते हैं। और हमारे पास ये जो Carboxylic एसिड्स होते हैं ना, ये डिमर्स की फॉर्म में होते हैं, ठीक है, डिमर्स की फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से, ठीक है। और हमारे पास melting point of the carboxylic acid change with increase in the molecular mass depending upon the number of carbon atoms. तो number of carbon atoms increase होंगे तो हमारे पास जो है वो मेल्टिंग पॉइंट भी इंक्रीज होगा, ठीक है। अगर कार्बन इंक्रीज होता है तो हमारे पास मेल्टिंग पॉइंट भी इंक्रीज होगा। तो ये थी हमारे पास जी physical properties of carboxylic acids, important है। नेक्स्ट हम लोग जो है वो केमिकल प्रॉपर्टीज़ पर बात करते हैं एसिटिक एसिड की। तो सबसे पहले हमारे पास जो है वो इनकी एसिडिक नेचर होती है, ठीक है। तो कहते हैं Carboxylic acid are acidic in nature as they donate the proton and form the salt on reaction with bases, ठीक है। ये एसिडिक होते हैं Carboxylic एसिड और इनकी relative acidic strength of carboxylic acid can be given as, तो हमारे पास सबसे ज़्यादा एसिडिक जो है मिनरल एसिड्स होते हैं, उसके बाद हमारे पास Carboxylic एसिड होते हैं, उसके बाद वाटर है, उसके बाद फिनोल, फिनोल के बाद अल्कोहल, अल्कोहल के अल्कोहल के बाद हमारे पास टर्मिनल अल्काइंस आ जाते हैं, ठीक है। टर्मिनल अल्काइन जो है वो सबसे लीस्ट एसिडिक हैं और सबसे ज़्यादा एसिडिक कौन से हैं, मिनरल एसिड, ठीक है। तो आगे इनकी एसिडिटी की स्ट्रेंथ भी मेंशन है, ये ज़ीरो से वन होता है, ठीक है, इसमें फाइव होती है, इसमें सेवन है, इसमें टेन है, ठीक है, ये पी के ए वैल्यू है। अब नेक्स्ट हमारे पास वो कौन से फैक्टर्स हैं जो कि एसिडिटी की ये स्ट्रेंथ पर जो है वो डिपेंड करते हैं या अफेक्ट करते हैं। तो आप लोग हमेशा अपने ध्यान में रखो कि हमारे पास कार्बन की तादाद जितनी ज़्यादा होगी ना तो एसिडिटी जो है वो उतनी कम होगी, और कार्बन की तादाद जितनी कम होगी एसिडिटी उतनी हाई होगी, ठीक है। तो ये आप लोग पॉइंट ध्यान में रख लो। और इसके मुताबिक यहाँ पे उसने कुछ एसिडिटी स्ट्रेंथ भी दी है, ये आप लोगों को पता हो, ये हमारे पास ज़्यादा एसिडिक है, ये लीस्ट एसिडिक है, क्योंकि हमारे पास देखो इसमें नंबर ऑफ कार्बन कम है और इसमें नंबर ऑफ कार्बन ज़्यादा है, सो that is why ये लीस्ट एसिडिक है। अब नेक्स्ट हमारे पास जो है वो उसने कुछ के ए वैल्यूज़ दी हुई हैं, ठीक है, ट्वेंटी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड पे डिफरेंट इनकी, तो ये आप लोगों ने देख लेनी है। वैसे याद करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको जस्ट इतना पता हो कि हमारे पास कौन सी चीज़ ज़्यादा एसिडिक है और कौन सी जो है वो जो है वो लेस एसिडिक है। अब नेक्स्ट हमारे पास कहता है कि electron donating substituents like alkyl groups decrease the acidity strength. तो देखो हमारे पास आर ग्रुप जो है वो जितने ज़्यादा होते जाएंगे ना तो एसिडिटी जो है वो उतनी कम होती जाएगी, इसके साथ भी इसका इन्वर्स रिलेशन है। तो आप लोगों को जो है वो डिफरेंट ऑप्शंस दे सकता है, आ, कोई फॉर एग्जांपल इसने चार कंपाउंड दिए हुए हैं, ठीक है, तो आप लोगों ने फिर उसमें देखना होगा कि अगर वो आपसे कहता है कि ज़्यादा एसिडिक कौन होगा, ठीक है, एसिडिटी किसकी ज़्यादा होगी, तो जिसमें हमारे पास नंबर ऑफ अल्काइल ग्रुप्स जो है वो कम अटैच होंगे ना तो वो ज़्यादा एसिडिक होगा, ठीक है। तो ये आप लोगों ने फिर वहाँ पे अल्काइल ग्रुप्स को कंपेयर करना है। ऊपर हम लोगों ने कार्बन एटम्स की बात की, ठीक है, कार्बन एटम जितने ज़्यादा होते जाएंगे एसिडिटी उतनी कम होती जाएगी।
अल्काइल ग्रुप्स जितने ज़्यादा होते जाएंगे एसिडिटी एसिडिटी उतनी कम होती जाएगी, ठीक है। फिर आप लोग ऑप्शंस में ऑप्शंस जो गिवन होते हैं उसमें आप लोग कार्बन को और अल्काइल ग्रुप्स को कैलकुलेट कर लिया करो कि उसमें कितने सी हैं और कितने आर हैं, तो जितने ज़्यादा होंगे तो एसिडिटी उतनी कम होती जाएगी, ठीक है। ये आप लोगों के पास एक एम सी क्यू ट्रिक समझ लो। अब हमारे पास कुछ चीज़ें ऐसे भी हैं, आप लोग ये थर्ड पॉइंट में देख लो, कहता है कि हमारे पास electron pulling substituents like chlorine, bromine, fluorine, fluorine, O H है या सी एन है, तो ये चीज़ें जितनी ज़्यादा होती जाएंगी ना, ठीक है, ये जितनी ज़्यादा होती जाएंगी तुम्हारे पास एसिडिटी भी जो है वो उतनी ज़्यादा होती जाएगी। पहले हम लोगों ने कहा कि कार्बन के साथ जो है वो उसका इन्वर्स रिलेशन है, अल्काइल ग्रुप के साथ भी इन्वर्स रिलेशन है, लेकिन ये जो चीज़ें गिवन है क्लोरीन, ब्रोमीन, ठीक है, fluorine, O H, C N, इनके साथ डायरेक्ट रिलेशन है। ये चीज़ें ज़्यादा होती जाएंगी तो हमारे पास एसिडिटी भी ज़्यादा होती जाएगी। अब ये आप लोग एग्जांपल देख लो, यहाँ पे देखो सी एल थ्री है, ठीक है, क्लोरीन के तीन वो हैं, यहाँ पे क्लोरीन के दो हैं, यहाँ पे सिर्फ एक क्लोरीन है। तो हम लोगों ने क्या बात की थी कि ये ये ग्रुप्स, ये चीज़ें जितनी ज़्यादा होती जाएंगी तो एसिडिटी भी उतनी ज़्यादा होती जाएगी। तो इसलिए हम लोगों ने बोला कि ये वाला जो कंपाउंड है इसकी ये सबसे ज़्यादा एसिडिक है क्योंकि इसमें हमारे पास क्लोरीन के तीन वो हैं, इसमें क्लोरीन दो क्लोरीन्स हैं, इसलिए ये थोड़ा लेस एसिडिक है, और इसमें एक क्लोरीन है तो इसलिए ये लीस्ट एसिडिक है। तो आप लोगों ने इस तरह से जो है वो ऑप्शंस कंपेयर करने होते हैं। Chemistry ईजी है, सिर्फ प्रैक्टिस डिमांड करती है। यही आप लोग प्रैक्टिस करो एमसीक्यू की। मैं आप लोगों को गारंटी श्योर कहता हूँ कि आप लोग Chemistry में जो है वो फुल MCQs भी ठीक कर सकते हो, प्रैक्टिस नहीं होती, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास फैक्टर है जी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का, ठीक है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जितनी ज़्यादा होगी ना तो हमारे पास एसिडिटी भी जो है वो उतनी ही ज़्यादा होती जाएगी। अब नीचे उसने जो है वो एसिडिक स्ट्रेंथ कुछ दी हुई है, लेकिन आप लोग इसको याद रख लो कि हमारे पास फ्लोरीन होगा ना, फॉर एग्जांपल कोई ऑप्शन है उसमें आप लोगों के पास फ्लोरीन गिवन है तो वो ज़्यादा एसिडिक होगा, ठीक है, क्लोरीन उससे कम होगा, फिर उससे कम हमारे पास ब्रोमीन है, और आयोडीन जो है वो सबसे कम जो है वो एसिडिटी एसिडिटी शो करता है। तो फ्लोरीन जितने ज़्यादा होते होंगे तो आप लोगों के पास उतना ज़्यादा जो है वो एसिडिटी इंक्रीज़ होती जाएगी। लेकिन अगर आपके पास फॉर एग्जांपल उसने आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं, ठीक है, एक में उसने जो है वो कंपाउंड है, कॉम्प्लेक्स है कोई, ठीक है, तो उसमें जो है वो आपके पास फ्लोरीन है, ठीक है, बाकी सी एच थ्री वो आप लोगों को खुद से, मतलब मैं आप लोगों को जस्ट समझा रहा हूँ। दूसरे ऑप्शन में हमारे पास क्लोरीन अटैच है किसी कंपाउंड के साथ, तीसरे हमारे पास ब्रोमीन है, और चौथे हमारे पास आयोडीन है। तो आप लोगों ने फ्लोरीन वाले को प्रेफर करना है, फ्लोरीन वाला ज़्यादा एसिडिक होगा, आयोडीन वाला लीस्ट एसिडिक होगा, ठीक है। तो इन दिस एंड that आप लोग ऑप्शंस को जो है वो करेक्टली मार्क कर सकते हो। अब नेक्स्ट कहते हैं कि हमारे पास Carboxylic acid जो है वो एसिड है ना, ठीक है, तो ये हमारे पास क्या करते हैं, जब रिएक्शन करते हैं अल्काइल्स के साथ तो हमारे पास ये साल्ट और वाटर बना देते हैं। और हमारे पास कहते हैं कि जब ये बेसिस के साथ रिएक्ट करते हैं ना, फॉर एग्जांपल हमारे पास कार्बोनेट्स हो गए, बाइकार्बोनेट्स हो गए, ठीक है, तो ये साल्ट एंड वाटर के साथ साथ कार्बन भी बनाते हैं, ठीक है, carbon dioxide C O two भी बनाते हैं। देखो पहले हम लोगों ने ऊपर बात की कि हमारे पास Carboxylic acid जो है वो जब ये अल्कली के साथ रिएक्ट करते हैं तो हमारे पास सिर्फ सिर्फ साल्ट और वाटर बनाते हैं, लेकिन जब हमारे पास ये कार्बोनेट्स, बाइकार्बोनेट्स और इन चीज़ों के साथ रिएक्ट करते हैं तो हमारे पास साल्ट और वाटर के साथ साथ हमारे पास ये कार्बन डाइऑक्साइड भी बना रहे होते हैं, ठीक है। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें ये हम लोगों ने जो ऊपर वाले पॉइंट्स एक्सप्लेन किए हैं ना कि हमारे पास जो है वो आ, कार्बन एटम इंक्रीज़ होते जाएंगे तो हमारे पास जो रिएक्ट एसिडिटी है वो डिक्रीज़ होगी, ठीक है। अल्काइल ग्रुप्स जो है वो इंक्रीज़ होते जाएंगे तो रिएक्ट एसिडिटी जो है वो भी डिक्रीज़ होगी। बाकी हमारे पास ये कुछ ग्रुप्स हैं, ये इंक्रीज़ होंगे तो एसिडिटी भी इंक्रीज़ होगी। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हमारे पास इंक्रीज़ होगी तो हमारे पास एसिडिटी भी इंक्रीज़ होगी, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें थी, ये इंपॉर्टेंट है एमसीक्यू में, यही एप्लीकेशन बेस्ड एमसीक्यू आते हैं, फिर उस वक्त आप लोग कंफ्यूज हो रहे होते हो। अब ये जो नेक्स्ट पैराग्राफ इसने लिखा है तो ये भी इंपॉर्टेंट है। देखो कहता है कि हम लोग ये जो ऊपर हम लोगों ने रिएक्शंस की बात की है कि हम लोग जब इनको इनका रिएक्शन करवाते हैं एक दूसरे के साथ तो एज एन रिजल्ट साल्ट बनता है, वाटर बनता है। जब हम लोग जो है वो इनको रिएक्ट करते हैं कार्बोनेट्स के साथ, बाइकार्बोनेट्स के साथ, हमारे पास साल्ट एंड वाटर के साथ साथ कार्बन डाइऑक्साइड भी बन रही होती है। तो इस केस में देखो अब ये कहता है कि हम लोग इस रिएक्शन को यूज़ करते हुए हम लोग Carboxylic acid और फिनोल में डिफ्रेंशिएट भी कर सकते हैं, ठीक है। देखो Carboxylic acid कहता है कि हमारे पास ये जब रिएक्शन करते हैं तो हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड बनता है ना, लेकिन कहता है कि फिनोल जब रिएक्ट करता है ना वीक एसिड के साथ तो हमारे पास चाहे वो कार्बन डाइऑक्साइड नहीं बनता। अगर तो कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है दिस मीन्स दैट हमारे पास Carboxylic acid प्रेजेंट है, ठीक है। अगर अगर नहीं बन रहा तो this means that there is phenol, ठीक है, फिनोल है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं जी reduction reduction of carboxylic acid पर। तो जब भी हम लोग जो है वो Carboxylic acid की रिडक्शन करते हैं, ठीक है, in the presence of reducing agent L I L H three या N A B H four, ठीक है, in the presence of ether, तो हमारे पास क्या बनता है, अल्कोहल बनता है। ये अल्कोहल इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास L I L H four जो है वो ये स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है और N A B H four ये जो है वीक रिड्यूसिंग एजेंट है। ये हम लोगों ने पहले भी पढ़े थे और ये इंपॉर्टेंट है, आपको पता हो कौन सा स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है, कौन सा वीक रिड्यूसिंग एजेंट है। तो ये जो हमारे पास स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है ना L I L H four, ये जो है वो रिड्यूस करता है एल्डिहाइड्स को, कीटोन्स को और Carboxylic एसिड्स को। लेकिन हमारे पास ये जो N A B H four है ना, ये वीक रिड्यूसिंग एजेंट है, जिसकी वजह से ये सिर्फ और सिर्फ एल्डिहाइड्स एंड कीटोन्स को रिड्यूस करता है, जबकि हमारे पास ये Carboxylic एसिड्स को रिड्यूस नहीं करता, ठीक है। तो आपको पता हो कि हमारे पास आपसे क्वेश्चन कर सकता है कि हमारे पास L I L H three जो है वो it reduces all of the following except, ठीक है, या N A B H four ये किस किस को रिड्यूस करता है और किसको रिड्यूस नहीं करता। ये सिर्फ एल्डिहाइड्स एंड कीटोन्स को रिड्यूस करता है, Carboxylic एसिड्स को रिड्यूस नहीं करता, ठीक है। तो आप लोगों ने फिर उसका Carboxylic acid को टिक करना होगा। नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं about the decarboxylation of carboxylic acids, ठीक है। तो आप लोग इसमें से दो ही चीज़ें याद रखो, एक तो ये कि हम लोग जो है वो एन ए ओ एच की प्रेजेंस में ये रिएक्शन करते हैं, ठीक है, Carboxylic acid की डीकार्बोक्सिलेशन। अच्छा, डी डीकार्बोक्सिलेशन में हमारे पास होता क्या है कि कार्बोक्सिल ग्रुप जो है वो रिमूव हो जाता है और हमारे पास एज अ रिजल्ट जो है वो अल्केन बनता है, ठीक है, अल्केन की फॉर्मेशन होती है। बस ये दो चीज़ें आप लोग जो है वो याद रखो। नेक्स्ट हमारे पास डिहाइड्रेशन ऑफ Carboxylic acid.
तो जब हम लोग जो है वो Carboxylic acid की डिहाइड्रेशन करते हैं in the presence of phosphorus pentoxide, ठीक है। अब फास्फोरस पेंटॉक्साइड डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, आप लोगों से क्वेश्चन भी कर सकते हैं कि सिलेक्ट डिहाइड्रेटिंग एजेंट, तो आपको पता हो कि हमारे पास ये डिहाइड्रेटिंग एजेंट है। ये जो ऊपर हम लोगों ने ये L I L H four और ये N A B H four ये जो पढ़े हैं, ये भी पता हो कि आपको ये क्या चीज़ें हैं, ठीक है। तो समटाइम्स इस तरह के क्वेश्चंस भी आ जाते हैं। तो जब भी हम लोग डिहाइड्रेशन करते हैं Carboxylic acid की, तो हमारे पास चाहे वो एसिड एनहाइड्राइड जो है वो बनते हैं, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। अब नेक्स्ट हम लोग जो है वो Carboxylic एसिड्स की derivatives पर बात करते हैं। कहते हैं कि relative reactivity and acidity of the derivatives of the carboxylic acid. तो सबसे पहले हम लोग जो है वो रिएक्टिविटी की बात करते हैं Carboxylic acid की। हमारे पास एसिड हैलाइड सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं, उसके बाद एसिड एनहाइड्राइड, उसके बाद ईस्टर्स, उसके बाद एसिड एमाइड्स और सबसे लास्ट में एसिड सॉरी अल्काइल नाइट्राइल, ठीक है। सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन से होते हैं? एसिड हैलाइड्स, और सबसे लीस्ट रिएक्टिव कौन से होते हैं? एसिड नाइट्राइल्स। अब नेक्स्ट हमारे पास ऑर्डर ऑफ एसिडिक स्ट्रेंथ। तो एसिडिक हमारे पास एसिड हैलाइड सबसे ज़्यादा एसिडिक होते हैं, उसके बाद एसिड एनहाइड्राइड, उसके बाद ईस्टर्स, उसके बाद एसिड एमाइड्स और लास्ट पे एसिड नाइट्राइल्स। ये सेम ऑर्डर है रिएक्टिविटी के लिए भी और उसके लिए एसिडिक स्ट्रेंथ के लिए भी, ठीक है। तो आप लोगों ने इस ऑर्डर को याद कर लेना एज इट इज़। अब नेक्स्ट हमारे पास preparation of derivatives from carboxylic acid. तो हमारे पास अब देखते हैं कि हमारे पास ये Carboxylic acid के derivatives की प्रिपरेशन कैसे होती है, ठीक है। तो जब हम लोग जो है वो Carboxylic acid को जो है वो ट्रीट करते हैं विद पी सी एल फाइव या S O C L two के साथ, तो हमारे पास क्या बनता है? एसिड हैलाइड्स। जब हम लोग जो है वो Carboxylic acid को जो है वो ट्रीट करते हैं विद पी टू ओ फाइव के साथ, तो हमारे पास क्या बनता है? एसिड एनहाइड्राइड। जब हम लोग जो है वो Carboxylic acid की ईस्ट्रिफिकेशन करते हैं, ठीक है, अल्कोहल्स के साथ, ठीक है, तो हमारे पास क्या बनता है? ईस्टर्स बनता है। जब हम लोग जो है वो Carboxylic acid को जो है वो ट्रीट करते हैं विद एन एच थ्री के साथ, तो हमारे पास एसिड अमाइड बनता है। जब हम लोग Carboxylic acid को है वो ट्रीट करते हैं एन एच थ्री के साथ, ठीक है, और वो अगर हमारे साथ हमारे पास है वो Carboxylic acid का साल्ट जो है वो बना दे, तो उस साल्ट की हम लोग फर्दर जब डिहाइड्रेशन करते हैं पी टू ओ फाइव के साथ, हमारे पास अल्काइल नाइट्राइल बन जाता है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग जो है वो डिफरेंट derivatives को जो है वो प्रिपेयर कर सकते हैं Carboxylic acid के। अब नेक्स्ट हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट एम सी क्यू पॉइंट्स हैं, तो उनको देख लेते हैं। तो सबसे पहले कहते हैं कि हमारे पास हम लोग ये जितने भी Carboxylic acid के derivatives हैं ना, इनकी हाइड्रोलिसिस करेंगे तो हमारे पास Carboxylic acid ही बनेगा, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास कहता है कि जब हम लोग रिएक्शन करवाएंगे Carboxylic acid का विद डिफरेंट रिएजेंट, तो हमारे पास उसके derivatives बनते जाएंगे, ये जो हम लोगों ने ऊपर बात की है, ठीक है। कहते हैं कि esters are identified by their fruity smells. जब भी हमारे पास फ्रूटी स्मेल आएगी तो हमारे पास ये आइडेंटिफाई हो जाएगा कि वहाँ पे ईस्टर जो है वो प्रेजेंट है, ठीक है, ईस्टर्स की फ्रूटी स्मेल होती है। नेक्स्ट कहता है कि हमारे पास acid hydrolysis of esters produce carboxylic acid and alcohols. तो जब भी हम लोग जो है वो ईस्टर्स की हाइड्रोलिसिस करते हैं ना, ठीक है, एसिड हाइड्रोलिसिस, तो हमारे पास Carboxylic acid बनता है और अल्कोहल बनता है। लेकिन जब हम लोग जो है वो अल्कली की जो है वो सॉरी अल्कली हाइड्रोलिसिस करते हैं ना, ठीक है, तुम्हारे पास जो है वो आ, क्या बनता है, अच्छा अल्कली हाइड्रोलिसिस ईस्टर की करते हैं, तुम्हारे पास क्या बनता है, Carboxylic acid का साल्ट और साथ में अल्कोहल, ठीक है। ऊपर Carboxylic acid खुद बना था, ठीक है, और साथ में अल्कोहल बना था। यहाँ पे साल्ट बन रहा है Carboxylic acid का और साथ में अल्कोहल बन रहा है, ठीक है। तो इन दोनों चीज़ों में आप लोगों ने डिफ्रेंशिएट करना है। Last but not the least कहता है कि by alkali hydrolysis of the fats and oils, मतलब esters of the higher fatty acid, तुम्हारे पास सॉप सोप्स बनते हैं, ठीक है, ग्लिसरीन बनती है, ठीक है। और जब हम लोग हाइड्रोलिसिस करवाते हैं ना हायर ईस्टर्स का अल्कली के साथ, तो उसको हम लोग स्पोनिफिकेशन कहते हैं, ठीक है। आपको स्पोनिफिकेशन की और ईस्टरिफिकेशन की डेफिनेशन का पता होना चाहिए। यहाँ से समटाइम्स एमसीक्यू आ जाता है, ठीक है, और स्टूडेंट्स इनकी डेफिनेशन में ही कंफ्यूज हो जाते हैं। जब भी हम लोग ईस्टर की फॉर्मेशन करते हैं ना, ईस्टर फॉर्मेशन जहाँ पे भी हो तो आप लोगों से बोलो कि ये ईस्टरिफिकेशन हो रही है। जब हम लोग ईस्टर की हाइड्रोलिसिस कर लेना तो उस प्रोसेस को स्पोनिफिकेशन कहते हैं। ईस्टर फॉर्मेशन को जो है वो ईस्टरिफिकेशन कहते हैं और ईस्टर की हाइड्रोलिसिस को जो है वो स्पोनिफिकेशन कहते हैं, ठीक है। ये दो आप लोगों के पास डिफ्रेंशिएटिंग पॉइंट्स थे और यहाँ पे आप लोगों का ये चैप्टर ख़त्म हो जाता है। उम्मीद है कि आप लोगों ने काफ़ी कुछ सीखा होगा। Thank you.